हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। एमएड सेशन 2017 से 19 के लिए अपडेट आ चुका है, परीक्षा से संबंधित ये जानकारी है। दैनिक भास्कर में अपडेट आ चुका है, तो चलिए जान लेते हैं पूरी अपडेट क्या है, एमएड की परीक्षा कब होगी और इसका कैसे पालन होगा, लॉकडाउन में किस प्रकार से परीक्षा ली जाएगी। तो जी हाँ दोस्तों, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन अनुपालन करते हुए 8 जून से शुरू होगी एमएड परीक्षा। यानी एमएड की जो परीक्षा है वो आपकी 8 जून से शुरू होने वाली है, ठीक है। 8 जून से आपकी परीक्षा शुरू हो जाएगी। चलिए जान लेते हैं पूरी अपडेट क्या है, पूरी नोटिफिकेशन क्या है। वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय में छात्र राजद इकाई की बैठक में रजनीश यादव को बनाया गया अध्यक्ष। वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय के परीक्षा विभाग ने एमएड सत्र 2017 से 19 फोर्थ सेमेस्टर की परीक्षा को लेकर पुनः तिथि प्रकाशित कर दिया है। अब परीक्षा 8 से 10 जून तक होगी, यानी आपकी जो डेट है 8 से 10 जून तक में आपका एमएड की परीक्षा समाप्त कर ली जाएगी। पहले यह परीक्षा 1 से 3 जून तक होनी थी। परीक्षा का केंद्र वीर कुंवर सिंह वीवी के एमबीए विभाग को बनाया गया है। परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर लतिका वर्मा ने बताया कि परीक्षा में लॉकडाउन की सख्ती के पालन किया जाएगा। परीक्षार्थी कोरोना महामारी में परीक्षा सामाजिक दूरी बनाकर देंगे। मालूम हो कि विश्वविद्यालय प्रबंधन ने यूजीसी के पत्र का हवाला देते हुए अचानक एमएड की परीक्षा को स्थगित कर दिया था। इसके बाद विद्यार्थियों का एक शिष्टमंडल कुलपति प्रो देवी प्रसाद तिवारी आरा छात्र राजद इकाई की बैठक में वीर कुंवर सिंह विश्वविद्यालय के अध्यक्ष रजनीश यादव को मनोनीत किया गया। बैठक में राजद द्वारा पूर्व प्रस्तावित कार्यक्रम गरीब अधिकार दिवस 7 जून को मनाने को लेकर मंथन हुआ। इस इधर छात्र राजद के द्वारा विश्वविद्यालय अध्यक्ष मनो मनोयन मनोनयन किए जाने पर रजनीश यादव ने कहा कि जिस उद्देश्य के साथ दल ने मुझे ये मुझ पर विश्वास जताया है उस पर मैं पूरी तरह खरा उतरने का प्रयास करूंगा। उन्होंने कहा कि उन्होंने कहा कि पूर्व की कमेटी को तत्काल प्रभाव से भंग किया जाता है। विधि सॉरी विवि अध्यक्ष बनाने बनने पर पूर्व मंत्री शिवानंद तिवारी, अब्दुल मालिक, हरिनारायण सिंह, पूर्व एमएलसी लालदास राय, पूर्व विधायक विजेंद्र यादव, विधान परिषद राधाचरण शाह, सदर विधायक डॉक्टर अनवर आलम, सरोज यादव, राम विशुन लोहिया, मनोज सिंह, धनंजय यादव, पूर्व विवि अध्यक्ष भीम यादव, अरविंद यादव, चंदन गुंगली, ईशान एवं मोहम्मद तासीर सहित कई ने बधाई दिया। यहाँ पे देख लीजिए पूरा अपडेट दे दिया गया है। कुलपति यहाँ पे दिया गया था जो प्रो देवी प्रसाद प्रो देवी प्रसाद तिवारी से मिलकर पुनः परीक्षा संचालित करने के लिए मांग की की थी, जिस पर कुलपति ने आश्वासन दिया था कि कागजों का अध्ययन करने के बाद परीक्षा जल्द संचालित की जाएगी। गौरतलब होगा कि महाराणा प्रताप मोहनिया कॉलेज मोहनिया और माता मंझारो अजब दयाल सिंह एमएड कॉलेज में उक्त सेमेस्टर में छियालीस विद्यार्थी हैं। तो जी हाँ दोस्तों, छियालीस विद्यार्थी जितने भी कॉलेज हैं एम एड के लिए बिहार में वीर कुंवर सिंह यूनिवर्सिटी समित सहित सभी का एग्ज़ाम होगा आठ जून से दस जून के बीच में। ये पूरी अपडेट है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। ऐसे ही शिक्षा से संबंधित कोई भी बिहार में आने वाली अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आए तो मेरे चैनल का नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल जाए। तब तक के लिए धन्यवाद।